Hey guys, मैं हूँ अंच्री और आप देख रहे हैं Hindi Tech HD आज की इस वीडियो में हम कमप्राइजन करेंगे Xiaomi Redmi 9 Power और Oppo A15s के बीच और देखेंगे कि इन दोनों डिवाइसे में से कौन सा डिवाइस बेस्ट है और साथ ही देखेंगे कि फोन के कैमरा, प्रफॉर्मेंस, डिस्प्ले, बॉड़ी, फीचर्स, कम्मुनिकेशन चिप्स और प्राइजस में कौन विनर है और आखिर में मैं बताऊंगे आपको कि मेरे कौर्डिंग हैं कौन सा डिवाइस बेस्ट है तो इस वीडियो को एंड दक ज़रूर देखी तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को बिना किसी देवी के तो सबसे पहले बात कर लेते हैं डिवाइस के कैमरा की तो पहले स्टार्ट करते हैं रेर कैमरा से तो यहां Redmi 9 Power में है Quad Camera का Setup जिसमें है 48MP का Wide Camera, 8MP का Ultra Wide Camera, 2MP का Macro Camera और 2MP का Depth Sensor और A15S में है Triple Camera का Setup जिसमें है 13MP का Wide Camera, 2MP का Macro Camera और 2MP का Depth Sensor तो यहां Clear Winner है Redmi 9 Power क्योंकि इसमें है Quad Camera का Setup बात करते हैं Front Camera की Redmi 9 Power में है 8 Megapixel का Wide Camera और A15S में है 5 Megapixel का Wide Camera तो यहां भी Winner है Redmi 9 Power बात करते हैं Camera के Features की तो यहां दोनों ही Devices में है LED Flash, HDR और Panorama तो यहां है TIE बात करें Video Recording की तो यहां भी दोनों ही Devices record करते हैं 1080p Video 30fps पे तो यहां भी है TIE चलिए बात करते हैं Performance की तो स्टार्ट करते हैं Operating System से तो यहां दोनों ही Devices में है Android 10 का Support तो यहां है TIE बात करें User Interface की तो Redmi 9 Power में है MiUI 12 और A15S में है ColorOS 7.2 तो यहां मैं करती हूं TIE क्योंकि यह आपकी Personal Choice है कि आपको कौन सा UI पसंद है चलिए बात कर लेते हैं Processor की तो Redmi 9 Power में है Snapdragon 662 का Processor और A15S में है MediaTek Helio P35 तो यहां विनर है Redmi 9 Power क्योंकि Snapdragon 662 आपको देगा Better Performance बात करते हैं GPU की तो Redmi 9 Power में है Adreno 610 का GPU और A15S में है Power VR तो यहां विनर है Redmi 9 Power क्योंकि Adreno 610 आपको देगा Games में Better FPS चलिए बात कर लेते हैं Clock Speed की तो Redmi 9 Power में है Octocore Cryo 260 Gold जिसकी Clock Speed है 2.0 GHz और A15S में है Octocore Cortex A53 जिसकी Clock Speed है 2.3 GHz तो यहां विनर है A15S क्योंकि इसकी Clock Speed जादा है बात करते है RAM की तो यहां दोनों ही devices में है 4 GB की RAM तो यहां है TIE चलिए बात करते है Internal Storage की तो Redmi 9 Power में है 64 और 128 GB UFS 2.1 Storage और A15S में है 64 GB EMMC 5.1 Storage तो यहां विनर है Redmi 9 Power क्योंकि इसमें है जादा Storage और बात करें External Storage की तो यहां दोनों ही devices में है Micro SD XC Dedicated Slot तो यहां है TIE चलिए बात कर लेते हैं Display की तो स्टार्ट करते हैं Display की साइट से तो यहां Redmi 9 Power की डिस्पले है 6.53 इंचिस की और A15S की डिस्पले है 6.52 इंचिस की तो यहां प्रॉक सेम डिस्पले होने की कारण मैं यहां करते हूं TIE बात करते हैं Screen to Body Ratio की तो Redmi 9 Power में है 83.4% की रेशो और A15S में है 83.0% की रेशो तो लाजर रेशो की वजह से यहां विनर है Redmi 9 Power चलिए बात करते हैं Resolution की तो Redmi 9 Power में है Full HD Plus की डिस्पले और A15S में है HD Plus की डिस्पले तो यहां विनर है Redmi 9 Power बात करें Display Type की तो यहां दोनों हे Devices में आपको मिलती है IPS LCD की डिस्पले तो यहां है TIE चलिए अब बात करते हैं Body की तो स्टार्ट करते हैं Thickness से तो Redmi 9 Power की Thickness है 9.6 mm और A15S की Thickness है 7.9 mm तो यहां Thinner Body के कारण विनर है A15S बात करें Weight की तो Redmi 9 Power में है 198 g वेट और A15S में है 175 g ग्राम तो यहां Lighter Body के कारण विनर है A15S और Protection के लिए यहां दोनों ही Devices में है Goyla Glass 3 की Protection तो यहां है TIE चलिए बात करते हैं Build Quality की तो यहां दोनों ही Devices में है Plastic Back और Plastic Frame तो यहां भी है TIE और Sim के लिए भी दोनों ही Devices में है Dual Nano का Sim Slot तो यहां भी है TIE चलिए अब बात करते हैं दोनों devices के features की तो start करते है fingerprint scanner से Redmi 9 Power में है side mounted fingerprint scanner और A15S में है rare mounted fingerprint scanner तो मेरे according यहाँ भी नगा A15S क्योंकि rare mounted scanner होता है easy to access पर यहाँ पर आपकी personal choice है कि आपको कौन सा fingerprint scanner पसंद है चलिए बात करते है sensors की तो Redmi 9 Power में है accelerometer, proximity और compass और A15S में है accelerometer और proximity तो compass के एक extra sensor के कारण यहाँ विनर है Redmi 9 Power बात कर लेते हैं battery की तो Redmi 9 Power में है 6000 mAh की battery और A15S में है 4230 mAh की battery तो यहाँ clear विनर है Redmi 9 Power बात करें charging की तो Redmi 9 Power में है 18 watts की fast charging और A15S में है 10 watts की charging बात करते हैं communications की तरफ तो स्टार्ट करते हैं wireless LAN से तो Redmi 9 Power में है Wi-Fi, AC, dual band Wi-Fi, Wi-Fi direct और hotspot और A15S में है Wi-Fi, AC, Wi-Fi direct और hotspot तो यहाँ winner है Redmi 9 Power क्योंकि इसमें आपको मिलता है dual band Wi-Fi बात करते है Bluetooth की तो यहाँ दोनों ही devices में है 5th generation का Bluetooth तो यहाँ पे है Tire बात करते है GPS chips की तो यहाँ दोनों ही devices में है AGPS, Glowness और BDS और बात करें USB की तो Redmi 9 Power में है 2nd generation का Type-C Reversible Connector USB OTG Support के साथ और A15S में है Micro USB 2.0 USB OTG Support के साथ तो यहाँ winner है Redmi 9 Power क्योंकि इसमें आपको मिलता है Reversible Connector तो चलिए अब last में बात कर लेते हैं दोनों devices के prices की तो international market में Redmi 9 Power का price है 150 US Dollar और A15S का price है 200 US Dollar और Indian market में यहाँ दोनों ही devices का price है 11,000 रुपीज तो अब सबसे अखर में बात करते हैं इस वीडियो के conclusion की तो यहाँ camera में winner है Redmi 9 Power performance में winner है Redmi 9 Power display में winner है Redmi 9 Power body segment में winner है A15S features में winner है Redmi 9 Power communications में winner है Redmi 9 Power prices में winner है Redmi 9 Power तो अभी आपको डिसाइड करना है कि आपको इन दोनों devices में से कौन सा डिवाइस अच्छा लगा और मुझे भी comments में जरूर बताएं तो थेंक्यो गाइस फर वाचिंग इस वीडियो अगर आपको हमारा content अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक और शेयर कीजिए और प्लीज चैनल को जरू सब्सक्राइब करें अगर आप इस वीडियो को देख रहे हैं Facebook पे तो हमारी Hindi Tech HD पेज को जरू लाइक करें और अगर आप मुझे Instagram पे फॉलो करना चाहते हैं तो मेरी ID है स्क्रीन पे मैं भू अंजली मैं मिलती हूँ आप जब भी नेक्स वीडियो में तब तक के लिए बाई